Hello everyone, welcome to today's class. So today we are going to start new chapter that is using python libraries. Okay, तो इस चैप्टर को आज हम स्टार्ट करने वाले हैं और इस चैप्टर में आप पढ़ेंगे python module के बारे में एंड Python पैकेजेस के बारे में एंड Python Libraries के बारे में and you will also learn about framework. ठीक है, तो इन टॉपिक्स के बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। Okay, so these are the topics which will covered in this chapter. Okay, तो आज के हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे python module को। ओके, कि python module क्या होता है। So what are the Python module? It is a file which contain Python function slash global variables slash classes. It is just dot py file which has Python executable code slash statements. ठीक है, तो Python module को ऑलरेडी हम प्रोग्राम यूज कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से समझेंगे कि Python module क्या होते हैं और अगर आपको कोई Python module क्रिएट करना है तो वो किस तरीके से करेंगे। तो Python module है क्या? Python module is nothing but just a Python program file. मतलब ये जो Python module है ये सिंपल डॉट पी वाई फाइल ही है जिसके अंदर कुछ फंक्शंस हो सकते हैं, कुछ क्लासेस हो सकती हैं डिफाइन, कुछ वेरिएबल्स हो सकते हैं और उन फंक्शंस, क्लासेस या फिर जो वेरिएबल है उसके अंदर उनको यूज कर सकते हैं किसी अदर प्रोग्राम में। अगर किसी Python module के अंदर किसी पर्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए कोड लिखा गया है तो वो कोड हम इंपोर्ट कर सकते हैं किसी और प्रोग्राम में। बस उस फंक्शन का हम नेम लिख देंगे और उस module का नेम लिखेंगे कि हम इस module से इंपोर्ट करना चाहते हैं ये फंक्शन, तो हम इंपोर्ट कर सकते हैं दूसरे प्रोग्राम में। जिस तरीके से हमने अभी इंपोर्ट को देखा था, जैसे हमने सी एस वी module को इंपोर्ट करा था, ठीक है, तो उस तरीके से हम module को इंपोर्ट कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं Python module कितने टाइप के होते हैं। ओके, तो टाइप्स ऑफ Python module, तो Python module टू टाइप के होते हैं आपके। नंबर वन प्री डिफाइंड या फिर इन्हें built in module भी बोलते हैं हम। एग्जाम्पल के तौर पर देखिए math, pickle and C S V module, these are the example of predefined module. Predefined module का मतलब वो module जो Python के अंदर ऑलरेडी है, जिनको हमें डिफाइन करने की जरूरत नहीं होती है, मतलब ऑलरेडी है उसके अंदर, जब भी आपको एक्सेस करना हो इनको तो आप इंपोर्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। ठीक है, इन module के अंदर पर्टिकुलर फंक्शंस होते हैं जिनको कि आप इंपोर्ट कर सकते हैं by using these module. Okay, अब बात करते हैं सेकंड टाइप की, that is user defined module. ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कैल्क, मतलब क्या है, user defined module क्या होते हैं जो हम डिफाइन करते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, कि अगर हम प्रोग्राम पे वर्क कर रहे हैं तो हम अपने अकॉर्डिंग module को डिफाइन कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि हमें built in module को यूज करना है, हम अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उसके अंदर अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम कोड लिख सकते हैं और फिर उसको हम इंपोर्ट कर सकते हैं किसी और Python प्रोग्राम में जब भी हमें रिक्वायरमेंट होगी। ओके, तो इस चैप्टर में मेन जो फोकस होगा वो हमारा user defined module पे ही होगा, क्योंकि हम predefined module के साथ में ऑलरेडी वर्क कर चुके हैं कई सारे प्रोग्राम में, लेकिन हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे user defined module को। ठीक है, अगर हमें user defined module क्रिएट करना होगा तो हम किस तरीके से करेंगे, तो चलिए देख लेते हैं। How to write user defined module, किस तरीके से हम user defined module को लिख सकते हैं। तो सपोज कि आपको कैलकुलेशन के लिए एक module बनाना है, ठीक है, तो उसके अंदर हम कोड लिख देते हैं। सपोज इस तरीके से कोड लिख देंगे हम, एक कैल्क नाम का हम module बनाएंगे और उसके अंदर हम ये फंक्शन डिफाइन कर देंगे। तो हमने एडिशन के लिए फंक्शन डिफाइन कर दिया कि दो आर्गुमेंट ले और उसको रिटर्न कर देगा प्लस करके, मतलब ऐड करके रिटर्न कर देगा।
इसी तरीके से सब्ट्रैक्शन के लिए इसके अंदर एक फंक्शन डिफाइन कर दिया जो कि सब्ट्रैक्ट करेगा वैल्यू को। ओके, ये दो फंक्शन डिफाइन कर दिए और ये कोड लिखने के बाद में Python प्रोग्राम में उसको हम सेव कर देंगे और सेव आप जिस नाम से भी चाहते हैं module क्रिएट करना उस नाम से आप कर सकते हैं। इस केस में हम सेव करेंगे कैल्क नाम से, ठीक है। आप चाहो तो नेम कुछ भी ले सकते हो, ठीक है। मैंने यहाँ पे कैल्क लिख दिया है। आप जो भी module क्रिएट करना चाहते हो, जो भी आपको नाम अच्छा लगता है वो आप अपने module का नाम रख सकते हो और उसके अंदर फंक्शन का नाम भी जो आप रखना चाहते हो वो फंक्शन का नेम अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। यहाँ पे मैंने ऐड एंड सब्ट्रैक्ट रखा है फंक्शन का नाम, जो इसके अंदर के फंक्शन है उनका नाम मैंने ऐड एंड सब्ट्रैक्ट रख दिया है। तो अब क्या होगा, आपका कैल्क नेम से एक module क्रिएट हो जाएगा और इस module को आप यूज कर सकते हैं किसी भी Python प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। इन फंक्शन को एक्सेस करने के लिए हम इस module को यूज कर सकते हैं। हम चाहते हैं ये फंक्शन एक्सेस करने हैं हमें किसी और प्रोग्राम में, हम चाहते हैं वहाँ पे ये फंक्शन लिखने ना पड़े हमें, ठीक है। अगर हमें एडिशन या सब्ट्रैक्शन को परफॉर्म करना है, हम चाहते हैं दूसरे प्रोग्राम में ये सब कोड हमें लिखना ना पड़े, तो हम डायरेक्टली क्या करेंगे, इस module को इंपोर्ट कर लेंगे और वहाँ पर इन फंक्शन को यूज कर लेंगे। क्योंकि predefined module में भी तो हम यही करते थे कि अगर हमें किसी फंक्शन को एक्सेस करना है किसी module के, तो उस module को हम इंपोर्ट करते थे और उसके बाद में उस module के फंक्शन को हम यूज कर लेते थे, ठीक है। तो सेम तरीके से यहाँ पे आप user defined module में भी ये काम कर सकते हैं। ओके, तो अब बात करते हैं किस तरीके से module को इंपोर्ट करेंगे। वैसे module को इंपोर्ट करना ऑलरेडी आपको पता है, लेकिन यहाँ पे फिर से मैं बता दे रहा हूँ। तो इंपोर्ट करने के लिए सिंपल है। तो सपोज कि जो हमने कैल्क नाम का module बनाया उसको इंपोर्ट करने के लिए क्या करेंगे, हम इंपोर्ट लिखेंगे, इसके बाद में module का नेम लिखेंगे। module का नेम है हमारा कैल्क, तो हम लिख देंगे इंपोर्ट कैल्क। ओके, इसके बाद में हम इसके फंक्शन को एक्सेस कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे, इस module का नेम लिखेंगे कैल्क डॉट और इसके अंदर जो फंक्शन है उस फंक्शन का नेम लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे वैल्यू पास कर देंगे, जो भी वैल्यू हम चाहते हैं कि हमारी ऐड हो उन वैल्यू को हम यहाँ पे दे देंगे और इस पूरे का रिजल्ट हम स्टोर कर लेंगे किसी वेरिएबल में, ठीक है। आप चाहो तो डायरेक्टली प्रिंट करा सकते हो, मैंने यहाँ पे स्टोर कर लिया वेरिएबल में और उसके बाद में हमने यहाँ प्रिंट स्टेटमेंट दे दिया, तो जो भी हमारा कैलकुलेटेड रिजल्ट होगा वो प्रिंट हो जाएगा। ओके, तो थर्टी यहाँ पे आउटपुट आपको मिल जाएगा। ओके, तो चलिए मैं इसको प्रैक्टिकली आपको करके दिखा देता हूँ प्रोग्राम की हेल्प से, जिससे कि आपका कॉन्सेप्ट ज़्यादा अच्छे से क्लियर हो जाए। ओके, तो यहाँ पे पहले मैं फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ module के नाम से, ठीक है। यहाँ पे module के नाम से फोल्डर क्रिएट कर देता हूँ मैं और इसी के अंदर मैं क्रिएट करूँगा Python प्रोग्राम को और इसके module को। ओके, तो चलिए यहाँ पे करते हैं Python आईडीई को ओपन। यहाँ पे लिख देता हूँ मैं I D L E. Okay, तो ये मेरा Python आईडीई ओपन हो गया और यहाँ से फाइल में जाके Python module के लिए न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसमें मैं Python module का कोड लिखूंगा और इसको पहले सेव कर देता हूँ, ठीक है। सेव पे क्लिक करता हूँ मैं और इसको सेव कर देता हूँ उसी फोल्डर के अंदर जो डेस्कटॉप पे मेरा फोल्डर था module नाम से, और यहाँ पे मैं module का नाम दे देता हूँ। तो मेरा module का नाम रहेगा कैल्क, ओके, और डॉट पी वाई, ठीक है। सेव कर दिया मैंने। अब इस module के अंदर के मैं फंक्शन लिखूंगा कि इस module के अंदर मेरे क्या क्या फंक्शन रहने वाले हैं, ठीक है। तो इस module के अंदर के फंक्शन को लिख देते हैं। तो पहला फंक्शन मैं लिखूंगा यहाँ पे ऐड, ओके, और यहाँ पे मैं आर्ग्यूमेंट पास कर देता हूँ ए बी, ये आर्ग्यूमेंट पास कर दिया मैंने एंड मैं चाहता हूँ ये रिटर्न कर देना आर्ग्यूमेंट को ऐड करके a plus b, a plus b. तो ये मेरा फंक्शन बन गया है जिसका काम क्या होगा, कोई भी दो आर्ग्यूमेंट लेगा और उनको प्लस करके रिटर्न कर देगा, ठीक है। एक फंक्शन और बना देता हूँ मैं इसके अंदर, सपोज बना देता हूँ डेफ सब्ट्रैक्ट, ठीक है, सब्ट्रैक्ट नाम से बना दिया ये मैंने, और इसके अंदर भी मैं आर्ग्यूमेंट पास कर देता हूँ ए ए बी एंड इसको भी रिटर्न कर देता हूँ रिटर्न, ठीक है, और मैं कर देता हूँ ए माइनस बी। ओके, तो ये भी दो आर्ग्यूमेंट एक्सेप्ट करेगा और जो आर्ग्यूमेंट आएंगे उनको सब्ट्रैक्ट करके रिटर्न कर देगा। ओके, एक और बना देता हूँ यहाँ पर डेफ सपोज मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई के नाम से बना दिया मैंने, और इसके अंदर भी आर्ग्यूमेंट पास कर देता हूँ ए एंड बी एंड को भी मैं रिटर्न कर देता हूँ return, return A into B. Okay, तो ये फंक्शन मैंने इस कैल्क module के अंदर के डिफाइन कर दिए हैं। अगर आप और फंक्शन डिफाइन करना चाहते हैं इस कैल्क module के अंदर तो और कर सकते हैं, जितने फंक्शन चाहो आप डिफाइन कर सकते हो इस कैल्क module के अंदर, और ये फाइल पूरी कंटेन करके रखेगी इन सारे फंक्शंस को, और इस फाइल को इंपोर्ट करके आप इन सारे फंक्शंस को एक्सेस कर सकते हो किसी भी प्रोग्राम में। यही होता है हमारा module का कॉन्सेप्ट। तो कैलकुलेशन से रिलेटेड जितने भी फंक्शन आप चाहो यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो और उन सारे फंक्शन को आप किसी भी प्रोग्राम में इंपोर्ट कर पाओगे। ओके, अब मैं इसको सेव कर देता हूँ। सेव कर दिया मैंने। ओके, तो ये अब मैंने python module को डिफाइन कर दिया है। अब मैं क्रिएट करता हूँ एक Python का प्रोग्राम जिसमें कि मैं इस module को इंपोर्ट करूंगा और इसके फंक्शन को यूज करूंगा। ठीक है, तो मैं क्रिएट करता हूँ न्यू प्रोग्राम, यहाँ पे न्यू फाइल क्रिएट कर लेता हूँ। ओके, और इस फाइल को भी सेव कर देता हूँ, इसी फोल्डर के अंदर सेव कर देता हूँ और इसका नाम दे देता हूँ मैं मेन प्रोग्राम, मेन प्रोग्राम नाम दे दिया मैंने इसका डॉट पी वाई। ठीक है, सेव कर दिया मैंने ये। ओके, तो अब यहाँ पे मैं इंपोर्ट करता हूँ उस module को, तो यहाँ करूँगा इंपोर्ट, जैसे कि हम predefined module को इंपोर्ट करते हैं वैसे ही करेंगे, इंपोर्ट कैल्क। ठीक है, module का नेम आ जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा module इंपोर्ट हो जाएगा। अब इसके बाद में जो भी फंक्शन इस module का यूज करना है उसको हम यूज कर सकते हैं। तो सपोज कि मैं यहाँ पे इस module के ऐड फंक्शन को यूज करना चाहता हूँ। ठीक है, ऐड फंक्शन को मुझे यूज करना है इस module के, तो मैं यहाँ पे लिखूंगा कैल्क और डॉट लगाऊंगा और उस फंक्शन का नाम लिख दूंगा जिस फंक्शन को भी मुझे यूज करना है। ठीक है, तो मैं लिख दूंगा ऐड। तो इस तरीके से हमने लिख दिया, तो ये हमारा फंक्शन इंपोर्ट हो जाएगा और इसके अंदर मैं पास कर दूंगा आर्ग्यूमेंट, सपोज कर देता हूँ टेन और यहाँ कर देता हूँ सपोज ट्वेंटी। ठीक है, इसके बाद में अगर मैं चाहूँ तो इसका पूरे का रिजल्ट स्टोर कर सकता हूँ किसी वेरिएबल में। यहाँ पे इस तरीके से इस वेरिएबल में रिजल्ट स्टोर कर लिया और यहाँ पे मैं प्रिंट कर सकता हूँ फिर इस रिजल्ट को। ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं सपोज की एडिशन लिख दिया मैंने। ओके, एंड इसके बाद मैं प्रिंट कर देता हूँ ए। ओके, तो अब मैं इसको चला के दिखाता हूँ आपको। मैं चलाऊंगा इसको तो ये ऐड कर देगा। तो ये देखिए इसने दोनों नंबर्स को ऐड कर दिया, जबकि यहाँ पे मैंने कोई भी ऑपरेटर अप्लाई नहीं करा है, कोई भी प्लस ऑपरेटर यहाँ पे नहीं लगाया है। ठीक है, फिर भी इसने ऐड कर दिया। क्यों करा है ऐड? क्योंकि हमने यूज करा है यहाँ पे कैल्क module को, और कैल्क module के अंदर का कौन सा फंक्शन हमने एक्सेस किया है, ऐड फंक्शन। और ऐड फंक्शन ऑलरेडी डिफाइन है कैल्क module के अंदर कि किस तरीके से ये वर्क करेगा, उसकी वर्किंग वहाँ पे ऑलरेडी डिफाइन है कि जब भी इसके अंदर आर्ग्यूमेंट पास किए जाएंगे तो ये उसको ऐड करके रिटर्न कर देगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से ये वर्क कर रहा है। ओके, तो चलिए इसी module के दूसरे फंक्शन को एक्सेस करके देखते हैं। सपोज यहाँ पर कर देता हूँ मैं बी और यहाँ कर देता हूँ मैं कैल्क कैल्क डॉट यहाँ पे कर देता हूँ सपोज सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट कर दिया मैंने, एंड यहाँ पे देता हूँ सपोज थर्टी में से मुझे माइनस करना है फाइव, ठीक है, इस तरीके से मैं दे देता हूँ और इसको कर देता हूँ फिर प्रिंट, यहाँ पे कर देता हूँ सब्ट्रैक्टेड रिजल्ट, ओके, ये लिख दिया मैंने, एंड यहाँ पे लिख देता हूँ बी वेरिएबल को। ओके, अब इसको चलाता हूँ तो देखिए हमारा सब्ट्रैक्शन भी हो जाएगा, ये देखिए, ठीक है, इसने सब्ट्रैक्ट कर दिया, सेकंड वाला जो फंक्शन था उसने देखिए सब्ट्रैक्ट कर दिया। ओके, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से user defined module को क्रिएट करते हैं और किस तरीके से उसको प्रोग्राम में इंपोर्ट कर सकते हैं। ओके, अगर आप चाहो तो ये जो वैल्यू पास कर रहे हैं यहाँ पे, तो ये यूजर से इनपुट ले सकते हो, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं आप। देखिए यहाँ पे प्रिंट स्टेटमेंट दे देता हूँ, प्रिंट, और यहाँ पे लिख देता हूँ enter the values, values for addition, addition. Okay, यहाँ पे मैसेज दे दिया जिससे कि यूजर को पता लगे कि मुझे एडिशन के लिए वैल्यू को प्रोवाइड करना है। तो यहाँ पर वेरिएबल ले लेता हूँ, सपोज यहाँ वेरिएबल लेता हूँ नम वन के नाम से, इसमें यूजर फर्स्ट नंबर एंटर करेगा, इंट इंटीजर टाइप की वैल्यू लूंगा मैं यूजर से, और यहाँ मैसेज देता हूँ enter first value, first value. Okay, तो यूजर फर्स्ट वैल्यू एंटर करेगा और वो कहाँ चले जाएगी, नम वन वेरिएबल के अंदर। ओके, फिर लेता हूँ नम टू वेरिएबल और इसमें कर देता हूँ यूजर से कि नंबर टू एंटर करो, enter second value. Okay, second value enter करवा लेंगे यूजर से। ओके, हमने एंटर करवा ली। इसके बाद में यहाँ पे पास कर देंगे इन वेरिएबल्स को, ठीक है। पहले कर देता हूँ पास यहाँ पे नम वन, नम वन कर देता हूँ यहाँ पे, और, और यहाँ कर देता हूँ नम टू, ठीक है, नम टू। तो जो भी वैल्यू एंटर करेगा यूजर वो ऐड फंक्शन आपका ऐड करके इसके अंदर स्टोर कर देगा। ओके, आप चाहो तो सब्ट्रैक्शन में भी यही कर सकते हो, यहाँ पे नम वन लिख दो और यहाँ पे नम टू लिख दो, नम टू। ओके, अब मैं इसको सेव कर देता हूँ और चलाता हूँ देखिए प्रोग्राम को। ओके, कुछ एरर हो गया है। ओके, इनपुट डिफाइन नहीं करा है, ये मिस्टेक हो गई यहाँ पे। यहाँ पे इनपुट डिफाइन करना पड़ेगा, इनपुट स्टेटमेंट तो दिया ही नहीं हमने, तो इनपुट किस तरीके से लेगा वो, ठीक है, ये मिस्टेक हो गई है, इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। इस तरीके से लिख दिया हमने, एंड इस वाले में भी यहाँ पे इनपुट आएगा, ये इस तरीके से रहेगा इनपुट, ठीक है, और इसको बंद कर देते हैं यहाँ पे। थोड़ा सा मेरा माउस प्रॉब्लम कर रहा है, ठीक है, सेव कर देते हैं। अब चलाते हैं इसको।
अब क्या दिक्कत हो गई, कहाँ प्रॉब्लम है, कहाँ प्रॉब्लम है, इनवैलिड सिंटैक्स बता रहा है, यहाँ पे मिस्टेक है, डबल ब्रैकेट लगा दिए यहाँ पे, ये मिस्टेक है। ओके, अब चलाते हैं इसको। ओके, तो देखिए बोल रहा है enter the value for addition, ठीक है। तो यहाँ पे एडिशन के लिए वैल्यू एंटर करता हूँ, सपोज मैं करता हूँ यहाँ पे 20 एंड मैं करता हूँ सेकंड वैल्यू 5, ठीक है, तो 25 आ जाएगा। तो देखिए इसने ऐड भी कर दिया है और सब्ट्रैक्ट भी कर दिया है, ठीक है, सब्ट्रैक्शन भी हो गया हमारा, एडिशन भी हो गया। ओके, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा किस तरीके से आप user defined module को क्रिएट करेंगे और उसको अपने प्रोग्राम में किस तरीके से इंपोर्ट करके यूज करेंगे। ओके, तो अब बात करते हैं किस किस तरीके से हम module को इंपोर्ट कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में। How to import module in Python, ठीक है। तो कौन कौन से टाइप से आप एक्सेस कर सकते हैं, देखिए Python module can be accessed in any of the following way. तो ये कुछ तरीके हैं। फर्स्ट हमारा Python import statement. By using Python import statement आप क्या कर सकते हो, इसको इंपोर्ट कर सकते हो जिस तरीके से अभी हमने करा था, ठीक है, ये तो सिंपल हो गया। सेकंड है इंपोर्ट विद रीनेमिंग, ठीक है, रीनेम करके इंपोर्ट कर सकते हैं, इनको अभी हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। एंड थर्ड हमारा Python from import statement and fourth है हमारा इंपोर्ट ऑल नेम्स, ठीक है। तो चलिए इनको देखते हैं वन बाय वन। पहले बात करते हैं Python इंपोर्ट स्टेटमेंट की, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट में क्या होता है, देखिए सिंपली आपको इंपोर्ट लिख देना होता है और जिस module को आप इंपोर्ट करना चाहते हैं उस module का नेम, ठीक है, सिंपली आपको इस तरीके से लिख देना होगा। और जिस फंक्शन को भी आप एक्सेस करना चाहते हैं इस module के, तो पहले module का नाम लिखेंगे और उस फंक्शन का नेम लिख देंगे। तो इस तरीके से आपका ये इंपोर्ट हो जाएगा जो अभी हमने करके देखा था। तो इस तरीके से आप इंपोर्ट कर सकते हो Python के module को। सिंपली आपको क्या करना है, इंपोर्ट लिख देना है और module का नाम लिख देना है, और जब भी उसके जो भी फंक्शन को एक्सेस करना है तो module का नेम लिखेंगे, फिर डॉट लगाएंगे और फंक्शन का नेम लिख देंगे जिस फंक्शन को भी आपको उस module के एक्सेस करना है। ओके, तो इस तरीके से आपका इंपोर्ट हो जाएगा। एक तरीका तो ये हो गया, इसको हम देख चुके हैं अभी करके, तो इसको मैं आपको प्रैक्टिकली नहीं समझा रहा हूँ। ओके, अब देखते हैं सेकंड। सेकंड है हमारा इंपोर्ट विद रीनेमिंग। तो आप चाहो module को रीनेम करके भी इंपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। किस तरीके से करेंगे, देखिए इंपोर्ट मैथ एज एम्प्टी, मतलब क्या है, यहाँ पे जो मैथ module है हम चाहते हैं उसको एज अ एम्प्टी हम इंपोर्ट करें, मतलब जहाँ पे भी एम्प्टी लिखे हम तो इसका मतलब यही हो कि हम मैथ module को एक्सेस कर रहे हैं, ठीक है। हम इसको रिनेम कर दिया हमने कि जो मैथ module है वो हमारा एम्प्टी करके वर्क करे इस प्रोग्राम के अंदर, इस तरीके से इंपोर्ट हो, मतलब उसको हमने नाम दे दिया है एम्प्टी, शॉर्ट में नेम दे दिया एम्प्टी, ठीक है। अगर आप चाहते हो इस तरीके से एक्सेस करना तो इस तरीके से भी एक्सेस कर सकते हो किसी भी module को। तो यहाँ पे जब आप मैथ module के फंक्शन को एक्सेस करेंगे तो आपको मैथ लिखने की जरूरत नहीं है, जो आपने रिनेम करके नेम दिया था वो आप लिख देंगे तो आपका मैथ module का वो फंक्शन एक्सेस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए एम्प्टी डॉट पावर, मतलब पावर फंक्शन को एक्सेस किया है मैथ module के, ठीक है, तो एम्प्टी के हेल्प से कराया। तो इस तरीके से आप रिनेम करके भी कर सकते हैं। ओके, तो इसको मैं आपको जल्दी से प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे इस कोड को हटा देता हूँ मैं, तो यहाँ पे लिख देता हूँ इंपोर्ट मैथ, सॉरी मैथ रहता है, मैथ्स नहीं है, ठीक है, एज एम्प्टी, ठीक है, एम्प्टी कर दिया हमने। इसके बाद में हम एक्सेस कर लेंगे जो भी फंक्शन हमें एक्सेस करना है मैथ module के, ठीक है। तो किस तरीके से करेंगे, सपोज यहाँ पे देता हूँ print five to the power three is and comma लगा दूंगा यहाँ पे। इसके बाद मैं लिखूंगा module का नेम, module का नाम मैंने कर दिया है एम टी, तो एम टी डॉट, फिर मैं यहाँ पे लिखूंगा फंक्शन का नेम, जो फंक्शन मुझे एक्सेस करना है, तो मुझे एक्सेस करना है पावर फंक्शन, तो मैं लिख दूंगा power P O W and bracket लगाऊंगा और इसके अंदर दे दूंगा आर्ग्यूमेंट। तो मुझे करनी है 5 की पावर कैलकुलेट, ठीक है, फाइव कॉमा थ्री, इसका मतलब हुआ 5 की पावर 3, ठीक है। इसके बाद मैं प्रिंट स्टेटमेंट को क्लोज कर देता हूँ और इसको प्रोग्राम को सेव करके मैं चलाता हूँ, तो देखिए हमारी पावर कैलकुलेट हो जाएगी। तो ये देखिए पावर कैलकुलेट हो गई है, 5 to the power 3 is 125। Okay, तो I hope आपको ये मेथड समझ में आ गया होगा कि अगर आप चाहें तो module को रीनेम करके भी एक्सेस कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसके अलावा और किस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। Python from import statement, तो इसमें किस तरीके से इंपोर्ट करेंगे आप, देखिए from math import P O W, मतलब पावर फंक्शन को हम यहाँ पे इंपोर्ट कर रहे हैं। तो आप डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हैं कि मैथ module से मुझे पावर फंक्शन को इंपोर्ट करना है, ठीक है, तो आपका पावर फंक्शन इंपोर्ट हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पे module का नेम देने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। चलिए मैं इसको भी करके दिखा देता हूँ। ओके, तो इसको मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ कर देता हूँ फ्रॉम मैथ इंपोर्ट पावर, ठीक है, यहाँ पे पावर लिख देता हूँ पी ओ डब्ल्यू, ठीक है। अब मुझे यहाँ पे लिखने की जरूरत नहीं होगी, ठीक है, इसको हटा देता हूँ, ये डॉट भी हटा देता हूँ और इसको सेव करता हूँ और मैं चलाता हूँ इसको, तो ये मेरा एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ये देखिए इसने अभी भी पावर को कैलकुलेट कर दिया है, 5 to the power 3 is 125, ठीक है। यहाँ पे पावर लिखना भूल गया हूँ मैं स्टेटमेंट में, यहाँ पे 5 टू द पावर यहाँ पे लिखना रह गया है, यहाँ पे लिखता हूँ पावर, ठीक है, पिछले स्टेटमेंट में भी रह गया था ये। सेव कर देता हूँ, मैं चलाता हूँ इसको, ठीक है, 5 to the power 3 is 125, ठीक है। तो ये आउटपुट हमारा ठीक लग रहा है। तो I hope आपको module को इंपोर्ट करने का ये मेथड भी समझ में आ गया होगा। तो अब देखते हैं module को इंपोर्ट करने का next method, import all name. तो इसमें किस तरीके से इंपोर्ट करेंगे module को, देखिए फ्रॉम मैथ इंपोर्ट स्टार, तो इसका मतलब मैथ module के जितने भी फंक्शन है वो सारे इंपोर्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो इनको आप यूज कर सकते हो बिना यहाँ पे मैथ module को लिखे, आपको यहाँ पे मैथ लिखने की जरूरत नहीं है, जितने भी मैथ module के फंक्शन है वो डायरेक्टली आप यूज कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो। तो इसको भी चलिए मैं करके दिखा देता हूँ जल्दी से। तो यहाँ पे इस स्टेटमेंट को चेंज कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे इसे हटा देता हूँ और यहाँ स्टार लगा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे लगा देता हूँ स्टार, ठीक है, बाकी सब कुछ सेम ही रहेगा। तो ये आपका इंपोर्ट हो जाएगा। देखिए चला के दिखाता हूँ, तो देखिए अभी भी आउटपुट हमारा करेक्ट आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप चाहो तो module को इंपोर्ट कर सकते हो। ओके, तो ये सारे तरीके थे module को इंपोर्ट करने के लिए। जो तरीका आपको अच्छा लगता है module को इंपोर्ट करने के लिए वो आप यूज कर सकते हो। और ऐसा नहीं है ये सारे तरीके आपके सिर्फ predefined module पे भी वर्क करेंगे या आपके user defined module पे भी वर्क करेंगे। देखिए मैं करके दिखा देता हूँ किस तरीके से करेंगे। यहाँ पे हम लिख देते हैं module का नेम, जो हमारा user defined module है, कैल्क, ठीक है, और यहाँ पे फंक्शन का नाम लिख देंगे जो फंक्शन हम एक्सेस करने वाले हैं, ऐड, और इसके बाद में ये प्रिंट स्टेटमेंट चेंज कर देते हैं। यहाँ पे यहाँ लिख देता हूँ मैं एडिशन, of five and three is, इस तरीके से लिख दिया, ठीक है। अब मैं इसको चलाता हूँ, ठीक है। तो देखिए अब आ रहा है मेरा addition of five and three is eight. Okay, तो आई होप आपको python module समझ में आ गया होगा। तो इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया python module क्या होते हैं और python module को किस तरीके से इंपोर्ट करते हैं, और अगर आपको user defined Python module create करना होगा तो वो आप कैसे करेंगे वो भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आप लोगों का कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। So that's it for this video, thanks for watching.